नमस्कार दोस्तों, Bihar deled spot admission को लेकर बिहार बोर्ड की तरफ से एक नया नोटिस आप लोग यहाँ पे जारी कर दिया गया है और जानकारी दिया गया है कि आप लोग का जो स्पॉट एडमिशन है वो कब से कब तक यहाँ पे होने वाला है, कब से आप लोग को ऑनलाइन आवेदन करवाना है, किस तरीके से आप लोग का स्पॉट एडमिशन होने वाला है, इसका फुल जो ऑफिशियल नोटिस है वो यहाँ पे जारी हो चुका है। यहाँ पे देखिए मेरे पास जो है ऑफिशियल नोटिस पड़ा हुआ है और इसमें जानकारी दिया हुआ है कि E R C N C T E से मान्यता एवं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से संबद्धता प्राप्त राज्य के डीएलएड कोर्स संचालित सभी गैर सरकारी प्रशिक्षण संस्थान के प्राचार्य एवं डीएलएड प्रशिक्षण सत्र 2024-26 में नामांकन के इच्छुक विद्यार्थियों के लिए स्पॉट नामांकन से संबंधित सूचना। यानी कि यहाँ पे जो प्राइवेट कॉलेज में यहाँ पे स्पॉट एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए जो आप लोग का नोटिस है वहाँ पे जारी किया गया है और स्पॉट एडमिशन के बारे में यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है। तो यहाँ पे नीचे देखिए दोस्तों आप लोग का जानकारी दिया हुआ है, चार नंबर में आप लोग का जानकारी दिया हुआ है कि अभ्यर्थी हित में आधातन गैर सरकारी संस्थान में नामांकन उपरांत रिक्त रह गए सीटों पर स्पॉट नामांकन एडमिशन की कार्रवाई की जानी है, जिसकी पात्रता प्रक्रिया एवं कार्यक्रम अग्रेतर कंडिकाओं में उल्लेखित है। यानी कि नीचे आप लोग का जानकारी दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है कि गैर सरकारी संस्थान में स्पॉट नामांकन हेतु संस्था बार रिक्त सीटों का विवरण समिति की जो पोर्टल है इस पोर्टल पे अपलोड है। उसके बाद यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है कि गैर सरकारी संस्थान में स्पॉट नामांकन हेतु डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 में उत्तीर्ण एवं विज्ञप्ति संख्या यहाँ पे दिया हुआ है में वर्णित योग्यता पात्रता धारण करने वाले निम्न श्रेणी के अभ्यर्थी पात्र होंगे। यानी कि कौन कौन यहाँ पे लोग आवेदन कर सकते हैं उसके बारे में यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है। यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है कि वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा सीएएफ यानी कि कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म एवं शुल्क ऑनलाइन जमा किया गया था, किंतु उनका चयन सरकारी अथवा गैर सरकारी संस्थान के लिए समिति स्तर से जारी किसी भी सूची में नहीं हुआ है, यानी कि आपका जो किसी भी लिस्ट में नाम नहीं हुआ है तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाइएगा। अथवा वैसे विद्यार्थी जिन्होंने सरकारी गैर सरकारी संस्थान के प्रथम चयन सूची, द्वितीय चयन सूची, तृतीय चयन सूची में आवंटित संस्थान में नामांकन नहीं लिया है अथवा तीन हजार रुपये की सुरक्षा राशि जमा कर नामांकन लिया था, किंतु संस्था में प्रथम वर्ष के शेष राशि जमा नहीं किए जाने के कारण उनका नामांकन निरस्त कर दिया गया है, वो लोग भी यहाँ पे जो आवेदन है वो यहाँ पे कर पाएंगे, वो लोग भी यहाँ पे जो स्पॉट एडमिशन है वो यहाँ पे ले पाएंगे। यानी कि मान लीजिए फर्स्ट मेरिट लिस्ट में आप लोग का नाम आया हुआ था, आप लोगों ने तीन हजार रुपये यहाँ पे दिया था, लेकिन आप लोग का एडमिशन होने के बाद आप लोगों ने बाकी का जो शुल्क है, बाकी का जो पैसा है वो यहाँ पे जमा नहीं किया था, जिस कारण से आप लोग का जो एडमिशन है उसको यहाँ पे रद्द कर दिया गया है। तो आप भी यहाँ पे जो है स्पॉट एडमिशन करवा सकते हैं, ये आप लोग यहाँ पे सूचना दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है कि समिति द्वारा सरकारी संस्थान के लिए जारी की गई तीन चयन सूची और गैर सरकारी संस्थान के लिए जारी की गई तीन चयन सूची के आलोक में अथवा सरकारी संस्थान के स्पॉट नामांकन प्रक्रिया के तहत किसी भी संस्था में नामांकित कोई भी अभ्यर्थी गैर सरकारी संस्थान की स्पॉट नामांकन की प्रक्रिया में भाग लेने हेतु पात्र नहीं है। तो इस तरीके से सूचना पे दिया हुआ है कि अगर मान लीजिए कि आप लोग का जो है नाम आया था लेकिन आप लोगों ने यहाँ पे एडमिशन नहीं लिया है, तो ऐसे में जो है आप लोग यहाँ पे आवेदन नहीं कर पाइएगा, आप लोग यहाँ पे जो एडमिशन है वो यहाँ पे नहीं करवा पाइएगा। तो इस तरीके से सूचना यहाँ पे दिया हुआ है। फिर आप लोग नीचे कीजिएगा तो और भी जानकारी है, आप चाहे तो इसको पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया हुआ है कि कब आप लोग का जो एडमिशन प्रक्रिया है वो यहाँ पे शुरू होने वाला है। तो यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है कि उनतीस दस दो हज़ार चौबीस से दो ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक जो है आप लोग यहाँ पे गैर सरकारी संस्थान के लिए समिति द्वारा जारी प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय चयन सूची चयनित वैसे आवेदक जो तीन हजार रुपये यहाँ पे जमा करके अपना नामांकन लिए हैं, लेकिन उसके बाद जो है पूरा आप लोग का जो फी है वहाँ पे जमा नहीं किए हैं पहले साल का, तो वो लोग का यहाँ पे जो है फी जमा करने का डेट दिया हुआ है कि आप लोग जो है उनतीस से लेकर दो के बीच में फी जमा कर लीजिए। उसके बाद चार तारीख तक आप लोग यहाँ पे जो है नामांकन निरस्त करके जो नया आप लोग का अपडेटेड लिस्ट है वहाँ पे जारी किया जाएगा। पाँच तारीख को आप लोग यहाँ पे जो लिस्ट है वहाँ पे अपडेट कर दिया जाएगा और उसके बाद जो है आप लोग का छह तारीख से लेकर बारह तारीख के बीच में जो यहाँ पे आवेदन है वो यहाँ पे जमा लिया जाएगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पे जो है मेधा सूची जो है वो आप लोग यहाँ पे प्रकाशित किया जाएगा तेरह तारीख को। उसके बाद अवैधिक सूची पर अभ्यर्थी को आपत्ति अगर देना है तो वो जो है चौदह ग्यारह से पंद्रह ग्यारह तक यहाँ पे आपत्ति दे सकते हैं। यानी दोस्तों यहाँ पे आप लोग का जो स्पॉट एडमिशन है उसका जो आवेदन है वो छह तारीख से लेकर बारह तारीख के बीच में होगा और आप लोग जो है जिस भी कॉलेज में यहाँ पे एडमिशन लेना चाहते हैं वहाँ पे डायरेक्टली जाकर जो है अपना एडमिशन करवा सकते हैं। आपको जो है ऑनलाइन आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। पहले करना क्या है, पहले जो है आप लोग का पांच तारीख को जो लिस्ट है वहाँ पे जारी किया जाएगा, तो पांच तारीख को आप लोग को जो लिस्ट है उसको वहाँ पे चेक करना है और देखना है कि आपके आसपास में कौन सा कॉलेज है जिसमें यहाँ पे डीएलएड में सीट खाली है। और अगर वहाँ पे सीट खाली रहता है तो डायरेक्टली आप लोग यहाँ पे क्या करिएगा, छह तारीख से लेकर बारह तारीख के बीच में आप लोग अपना जो डॉक्यूमेंट है उसको लेकर उस कॉलेज में चले जाइएगा, आप लोग का जो एडमिशन है वहाँ पे करवा दिया जाएगा। तो ये जो है आप लोग का पूरा प्रक्रिया यहाँ पे रहने वाला है, उसको लेकर जो नोटिस है वहाँ पे जारी कर दिया गया है, पूरा जानकारी यहाँ पे निकल के आ चुका है। तो मैंने सब कुछ यहाँ पे जानकारी दे दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।